दोस्तों, मेरी ज़िंदगी की पहली anime भले ही ड्रैगन बॉल ना हो, मगर इस बात को हम भुला नहीं सकते कि ड्रैगन बॉल सीरीज़ भी कहीं ना कहीं, भले पूरी तरह से ना सही, मगर हमारी ज़िंदगी का एक हिस्सा ज़रूर रही है। आपकी तरह मैंने भी ड्रैगन बॉल देखने की शुरुआत बचपन से ही की थी, जब सी एन, जो उस समय पूरी तरह कार्टून नेटवर्क हुआ करता था। मुझे आज भी वो वक्त याद है जब पहली बार मैंने ड्रैगन बॉल देखा। उस वक्त मैं पोकेमॉन का बहुत बड़ा फ़ैन था और गर्मी की छुट्टियों में ही किसी दिन मेरे फ्रेंड्स ने मुझे ड्रैगन बॉल देखने के लिए सजेस्ट किया था। अब मैं श्योर नहीं था कि मैं देखूँ या नहीं, मगर गर्मी की छुट्टियाँ चल रही थी और कुछ खास काम नहीं होते उस वक्त हमारे पास, तो मैंने ट्राई भी कर लिया। हाँ, ये बात और है कि पहली बार देखते वक्त मुझे कुछ भी समझ नहीं आया, मगर जैसे जैसे दिन बीतते गए वैसे वैसे ही मुझे ड्रैगन बॉल पसंद आने लगा। और मुझे याद है कि गर्मी की छुट्टियाँ ख़त्म होते होते मैं एक पक्का ड्रैगन बॉल फ़ैन बन चुका था। उन दिनों जब भी ड्रैगन बॉल टीवी पर लगता, उस वक्त मेरा रिएक्शन कुछ वैसा ही होता जैसा लूफी, उसॉप और चॉपर का रिएक्शन होता है फ्रैंकी के ट्रांसफॉर्मेशन को देखकर। ये कंपैरिजन भले ही सुनने में ज़्यादा बड़ा ना लग रहा हो, मगर मुझे याद है कि ड्रैगन बॉल मेरे नज़रिए में उस वक्त की सबसे कूलेस्ट anime हुआ करती थी और इसका पूरा पूरा श्रेय जाता है हमारे Akira toriyama को, जिसने अपने काम के ज़रिए न सिर्फ अपनी ऑडियंस को बल्कि आने वाले mangaka आर्टिस्टों को भी प्रेरित किया, जिसमें हमारे प्यारे onepiece और naruto के रचयिता इचिरो ओडा और मसाशी किशिमोटो भी शामिल हैं। दोस्तों, वैसे तो दुनिया में कई लेखक आए और चले गए, कई आर्टिस्ट आए और चले गए, मगर जिस कदर toriyama सेंसेई लोगों का प्रेरणा स्रोत बने वैसा आज तक कोई नहीं बन पाया। बट अगर उदाहरण देने की ज़रूरत पड़े तो हैरी पॉटर से बेहतर और कोई उदाहरण हमें नहीं मिल सकता, क्योंकि ठीक ड्रैगन बॉल की तरह हैरी पॉटर भी हमारे बचपन का ही एक हिस्सा था। हम हर साल इंतज़ार करते कि कब मूवी रिलीज़ होगी और कब हम जाएंगे थिएटर में देखने के लिए। श्रीमती जे के रोलिंग द्वारा लिखी हैरी पॉटर की वो जादुई कहानियाँ दोस्तों हम आज भी देखना पसंद करते हैं। मगर जो छाप दोस्तों ड्रैगन बॉल ने मेरे और बाकी कईयों के जीवन पर छोड़ा, वैसा कुछ जे के रोलिंग तो क्या दुनिया का कोई भी लेखक अब तक नहीं कर पाया है, क्योंकि दोस्तों आज शायद उन्हीं की वजह से हम onepiece या naruto जैसी दुनिया से अवगत हो पाए हैं। उन्होंने आने वाले भविष्य के mangaka आर्टिस्टों के लिए मानो एक बेंचमार्क सेट कर दिया था, जहां आज तक कोई नहीं पहुंच पाया, और हो सकता है कि नज़दीकी भविष्य में भी ऐसा ना हो। दोस्तों, Akira toriyama का इस दुनिया से चले जाना ना कि सिर्फ जापान के लिए बल्कि ऑलमोस्ट पूरी दुनिया के लिए बेहद दुख की खबर थी। हम और इस दुनिया में जितने भी उनके फैंस हैं वो ये दुआ करते हैं कि अब वो जहाँ कहीं भी हो खुश हों, इस उम्मीद में कि उनकी रचना आने वाले लंबे समय तक हमें और दूसरे mangaka आर्टिस्टों को प्रेरणा देती रहेगी। Akira toriyama, आप हमें बेहद याद आएंगे।